Hi friends, my name is Afsar Khan and you are watching my channel. और आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है roland barthes। इनका जो टाइम रहा वो 1915 से 1980 तक रहा और ये एक French literary theorist, essayist, philosopher, critic और एक semiotician थे। इनके आइडियाज़ ने डाइवर्स रेंज ऑफ फील्ड्स को एक्सप्लोर किया और कई न्यू थ्योरीज को डेवलप करने में हेल्प की, जैसे structuralism, एंथ्रोपोलॉजी, लिटरेरी थ्योरी और पोस्ट structuralism. बार्थ जाने जाते हैं अपने बेस्ट नॉन एसे की वजह से, जिसका नाम है mythologies और जो 1957 में पब्लिश हुआ था। इस एसे में उन्होंने specially reflection of popular culture को एक्सप्लोर किया है। इसके बाद में उनका दूसरा फेमस एसे है 1967 में जो पब्लिश हुआ था, वो है the death of the author, जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म में अपनी एक खास वैल्यू रखता है। roland barthes एक इंटरेस्टिंग फिगर थे लिटरेरी थ्योरी में, क्योंकि वो structuralism और पोस्ट structuralism के कहीं बीच में थे। मतलब उनकी थ्योरीज दोनों स्कूल ऑफ थॉट्स के बारे में थी। And his early work is inspired by structuralist ideas and later works on the death of the author gesture at his post-structuralist sympathies. Roland Barthes ने 561 यूनिट्स ऑफ मीनिंग्स को आइडेंटिफाई किया जब उन्होंने बेल्जेक की शॉर्ट स्टोरी को रीड किया और इन यूनिट्स को उन्होंने लेक्सियास कहा। और इसके बारे में roland barthes ने कहा कि हम इसको 5 मेन ग्रुप्स में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये समझ नहीं आया, चलो लेट्स ट्राई अगेन। बार्थ की एक थ्योरी है रीडिंग द प्लूरल टेक्स्ट, इसके बारे में बात करते हैं। बार्थ के अकॉर्डिंग हमेशा एक से ज़्यादा तरीके होते हैं किसी भी टेक्स्ट को रीड करने के लिए। कोई भी टेक्स्ट को ले लीजिए, उसमें हमेशा एक से ज़्यादा मीनिंग होती हैं और मल्टीपल मीनिंग को फाइंड आउट करने के लिए हमें उस टेक्स्ट को दोबारा पढ़ना होता है। जितनी भी बार हम उस टेक्स्ट को रीड करते हैं उतनी ही बार हम उसे अलग तरह से रीड करते हैं और हर रीडिंग के साथ उस टेक्स्ट की एक अलग मीनिंग निकल के आती है। अब इन 5 कोड्स की बात करते हैं। 5 कोड्स मीन्स जो हमने बात की थी कि उनको 5 मेन ग्रुप्स में ऑर्गेनाइज किया था लेक्सियास को। सो roland barthes ने 5 different types of semiotic elements को आइडेंटिफाई किया है जो हर एक टेक्स्ट में कॉमन होते हैं। उसने इन 5 सिग्निफायर्स को 5 कोड्स में गैदर किया है जो इस तरह से हैं। पहला है हर्मेन्यूटिक, दूसरा आता है प्रियोरेटिक और तीसरा होता है सेमियोटिक, नेक्स्ट आता है symbolic and cultural. Roland Barthes के लिए कोड्स एक तरह के पर्सपेक्टिव्स हैं जिनसे हम किसी भी टेक्स्ट को देख सकते हैं। मतलब एक टेक्स्ट को इन फाइव कोड्स के साथ पढ़ना ऐसा है जैसे हम किसी एक इमेज को देखते हैं अलग-अलग कलर के ग्लासेस का यूज़ करके। इसमें इमेज तो सेम ही रहेगी लेकिन उसके कलर जो हैं होते हैं वो ग्लासेस की वजह से बदलते रहेंगे, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि एक ही चीज़ को डिफरेंट एंगल से देखना। तो अब एक एक करके इन कोड्स के बारे में बात कर लेते हैं। पहला आता है प्रियोरिटी कोड। इसमें क्या होता है, ये किसी भी नैरेटिव का एक मोस्ट विजिबल एस्पेक्ट होता है। ये एक स्टोरी के सीक्वेंस को रेफ़र करता है जिसमें उस स्टोरी के इवेंट्स होते हैं। ये इवेंट्स एक सीक्वेंस में होते हैं, जैसे कि अब ये हुआ इस स्टोरी में और फिर ये होगा। ये हमारी एक्सपेक्टेशन को लीड करते हैं, जैसे अगर ये हो गया तो ये तो ज़रूरी होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर किसी स्टोरी में किसी हीरो के दोस्त को मार दिया जाता है तो वो रिवेंज तो लेगा ही। ऐसा नहीं हो सकता कि वो जाके विलन से मिल जाए और दूसरे दोस्त को भी मारने की रिक्वेस्ट करने लगे। तो जो पॉसिबल चीज़ें हैं कि एक सीक्वेंस में जो कुछ होती हैं उसे कहते हैं प्रियोरिटी कोड। सेकंड आता है हर्मेनेटिक कोड। इस कोड में क्या होता है, ये हमारी इंटरप्रिटेशन को इन्फॉर्म करता है और जो कहानी सुना रहा है मतलब नैरेटिव से क्वेश्चन करता है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसने किया। तो ये हमारी समझ को इन्फॉर्म करता है जिससे कहानी समझ में आती जाती है। नेक्स्ट कोड आता है कल्चरल कोड। ये एक ऐसा कोड होता है जिसमें नैरेटिव मतलब जो कहानी को नरेट कर रहा है उसे ये यकीन होता है कि जिसे मैं कहानी सुना रहा हूँ वो मेरे ही कल्चर से बिलोंग करता है या वो मेरे कल्चर को जानता है, या फिर नैरेटिव की और रीडर की कॉमन नॉलेज होती है इसमें, जिससे क्या होता है रीडर को स्टोरी में आए हुए एलिमेंट्स की मीनिंग को सर्च करने की परेशानी नहीं उठानी पड़ती। फॉर एग्जांपल, अगर कोई इंडियन राइटर राम राज्य की बात करता है तो जो भी इंडियन कल्चर के रीडर होंगे वो समझ जाएंगे कि इसका क्या मतलब है, लेकिन जो इंडियन कल्चर के बाहर हैं उसको ये चीज़ सर्च करनी होगी स्टोरी को समझने के लिए। दूसरा एग्जाम्पल, अगर कोई किसी को औल कहता है यानी कि उल्लू कहता है तो हम समझ जाते हैं कि ये बेवकूफ़ होगा, लेकिन यूरोप में औल समझदार के लिए यूज़ किया जाता है। तो इस तरह कल्चर डिफरेंट होने से मीनिंग भी चेंज हो जाती है। नेक्स्ट कोड आता है semic code. Semic code referential extra literal meaning को रेफर करता है, इनको सैम्स कहा जाता है। ये कल्चर कोड की तरह ही होता है वैसे, लेकिन इसमें कुछ स्टीरियोटाइप होता है और आपको तो पता ही होगा कि स्टीरियोटाइप जो होता है वो सेल्फ डिस्क्रिप्टिव होता है। जैसे रामू काका हमेशा एक नौकर होता है, इसके सिवा कुछ नहीं हो सकता स्टोरीज़ में या फिर फिल्मों में। ज़्यादातर इंस्पेक्टर का नाम विजय होता है। तो ये चीज़ें स्टीरियोटाइप होती हैं। जब हम एक ऐसे इंसान को दिखाते हैं जिसने गांधी जी जैसी टोपी पहनी हुई है तो हम समझ जाते हैं कि ये एक पॉलिटिशियन होगा। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि स्टीरियोटाइप जो होता है उसको एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं होती। नेक्स्ट कोड आता है सिंबॉलिक कोड। ये सेमी कोड के काफ़ी सिमिलर होता है, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा होता है सेमी कोड से, कुछ थोड़ा ज़्यादा रेफर करता है। फॉर एग्जांपल, एक हॉरर मूवी में जब डार्कनेस होती है और मून निकला हुआ होता है और हीरो बाहर सड़कों पर होता है, सेमी कोड ये एक्सप्लेन करता है कि रात का टाइम है। लेकिन सिंबॉलिक ये रेफ़र करता है कि कुछ गलत होने वाला है, क्योंकि हमें पता है हॉरर मूवीज़ है, रात का टाइम है और रात के टाइम का क्या मतलब होता है हॉरर मूवीज़ में, कोई ना कोई भूत प्रेत आने वाला है, ये ख़तरा है। क्योंकि हमें इससे पहले जितनी भी मूवीज़ को हमने देखा है उसमें ऐसा ही हुआ है, तो हमारे पहले का एक्सपीरियंस जो होता है हमें इस मूवी में भी लीड करता है, उसकी जो मीनिंग है वो समझने में। इसको कहते हैं सिंबॉलिक कोड। तो जो रोला बार्थ है सभी नैरेटिव को ऐसे देखता है जैसे वो लेक्सियास से कंपोज की गई हों, जो फाइव कोड्स से ऑर्गेनाइज होती हैं, जिनकी हमने अभी बात की थी। रोला बार्थ की नेक्स्ट थ्योरी है from work to text. Actually ये एक वर्क है उनका। बार्थ के एक article from work to text में बार्थ एक टेक्स्ट की थ्योरी को रखते हैं। बार्थ वर्क और टेक्स्ट दोनों को अलग-अलग रखते हैं और टेक्स्ट पर ऑथर की अथॉरिटी को रिजेक्ट कर देते हैं और रीडर को टेक्स्ट को प्रोड्यूस करने का पूरा राइट देते हैं। और इस चीज़ पे फोकस करता है कि जो टेक्स्ट होता है एक डायनेमिक एलिमेंट होता है, मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जो एक जगह फिक्स होती हो। नेक्स्ट बात करते हैं कि रोला बार्थ ने किस तरह टेक्स्ट को डिस्क्राइब किया है। जब वो टेक्स्ट को अपने article from work to text में डिस्कस करता है तो कभी ये बताने की कोशिश नहीं करता कि आखिरी जो टेक्स्ट होता है उसका क्या मतलब है, लेकिन वर्क और टेक्स्ट के बीच के डिफरेंस को सेवन प्रपोजिशन के बेस पर एक्सप्लेन करता है। वो सेवन प्रपोजिशंस हैं method, genre, sign, plurality, filiation, reading and pleasure. अब एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं, देखते हैं कि ये क्या है। सबसे पहला आता है मेथड। वो कहता है कि वर्क को हैंडल किया जा सकता है क्योंकि ये एक कंक्रीट ऑब्जेक्ट होता है, ऐसा कुछ जो डेफिनेट और कंप्लीट होता है। A fragment of a substance occupying a part of the space of books, मतलब एक फ्रैगमेंट, एक चीज़ का एक ऐसा टुकड़ा जो एक बुक के एक पार्ट के हिस्से को ऑक्यूपाई किए हुए होता है। दूसरी तरफ टेक्स्ट एक कंपोजिशन होती है या फिर एक मीनिंग होती है जो रीडर वर्क से ड्राइव करता है, मतलब किसी भी वर्क से वो मीनिंग निकालता है। और ये जो टेक्स्ट है वो एक डिफाइन ऑब्जेक्ट नहीं होता, मतलब एक निश्चित ऑब्जेक्ट नहीं होता। नेक्स्ट आता है जॉनरा। जैसे कि ज़बरदस्ती का क्लासिफिकेशन वर्क पर किया जा सकता है, मतलब वर्क को हम क्लासीफाई कर सकते हैं, मतलब उसको कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं कि ये रोमांटिक है या कुछ और है या कुछ और है, हॉरर है, कुछ भी है, हम किसी भी वर्क को कैटेगराइज करके उसको बांट सकते हैं। वैसे टेक्स्ट के साथ में नहीं किया जा सकता, टेक्स्ट को क्लासीफाई नहीं किया जा सकता किसी भी तरह से। नेक्स्ट आता है साइन। टेक्स्ट में दो चीज़ें होती हैं, सिग्निफायर और सिग्निफाइड। कोई भी वर्ड एक सिग्निफाई होता है और ये वर्ड जिसको सिग्निफाइड कहते हैं, ये एक इमेज या एक कॉन्सेप्ट हमारे माइंड में क्रिएट करता है, उसको सिग्निफाइड कहते हैं। ये दोनों मिलकर साइन सिस्टम बनाते हैं और इसी से टेक्स्ट बनता है। टेक्स्ट इसी की वजह से अपनी मीनिंग रख पाता है। नेक्स्ट प्रीपोजिशन आता है प्लुरैलिटी। इसमें क्या होता है, इसमें जब फैक्ट्स या फिर कंडीशन एक से ज़्यादा मीनिंग को डिनोट करते हैं, मतलब इसमें किसी भी फैक्ट और कंडीशन की प्लुरल मीनिंग होती है। नेक्स्ट आता है फिलेशन। इसमें उसने बताया कि अगर किसी राइटिंग को एज ए वर्क देखा जाता है तो ये ऑथरशिप से जुड़ जाता है, मतलब इसको ऑथर के साथ में आइडेंटिफाई किया जाने लगता है। और ऐसा करने पर जो रीडर होते हैं जब उस वर्क को पढ़ते हैं तो वो वर्क को ऑथर के बैकग्राउंड और अपनी प्रीवियस नॉलेज के बेस पर समझना स्टार्ट कर देते हैं। और अगर राइटिंग को एज ए टेक्स्ट वीव किया जाता है तो हम इसको किसी भी जोनरा में नहीं रख पाते और ये रीडर की एक्सपेक्टेशन में फिट नहीं हो पाता, जिससे इसको कैटेगरी में नहीं किया जा सकता और ये इस तरह ये फ्री हो जाता है इंटरप्रिटेशन से, जो अपनी बहुत सारी अपने आप में मीनिंग रख सकता है। ऐसा करने से क्या होता है, इसकी जो मीनिंग्स हैं, जो मीनिंग्स की लेयर हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं रह जाती। नेक्स्ट आता है रीडिंग। इसमें उसने ये व्यू दिया है कि वर्क एक तरह की कमोडिटी होता है, मतलब रॉ मटेरियल होता है। वर्क एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जो कंज्यूम किया जाता है रीडर के द्वारा, जिसमें रीडर पैसिव होता है और चाहता है जब वो किसी वर्क को रीड करे तो ये वर्क उसको एंटरटेन करे। लेकिन अगर रीडर किसी राइटिंग को एज ए टैक्स लेता है, वर्क नहीं लेता, तो उसका रीडिंग एक्सपीरियंस जो होता है वो इंटरैक्टिव हो जाता है और उस टेक्स्ट का पार्ट बन जाता है वो रीडर। टेक्स्ट जो होता है वो रीडिंग और राइटिंग के डिस्टेंस को बहुत छोटा कर देता है। जब रीडर टेक्स्ट से इंटरेक्शन करता है तो रीडर क्वेश्चन करता है और राइटिंग के बारे में सोचता है, ना कि ऐसा करता है कि रीडिंग से इंटरटेन हुआ और बात ख़त्म की। और अगर रीडर पैसिवली वर्ड्स को कंज्यूम करता है तो वो बहुत जल्दी उनसे थक जाएगा जो वर्क में होते हैं। I know थोड़ा मुश्किल है, लेकिन क्या करें, सक्सेस वैसे ही नहीं मिल जाती। मतलब अगर ना समझ आया हो तो रिवाइंड करके दोबारा सुन सकते हो। रोलां बार्थ का नेक्स्ट प्रीपोजिशन आता है प्लेजर। क्लासिकल वर्क्स का जो रीडिंग का प्लेजर है वो ऐसा लग सकता है जैसे हम उन वर्क्स को कंज्यूम कर रहे हों, क्योंकि कोई भी रीडर क्लासिकल वर्क्स को दोबारा राइट नहीं कर सकता। इसलिए एक डिस्टेंस क्रिएट हो जाती है रीडर और वर्क के बीच में। जो भी हो, एक पीस ऑफ वर्क प्लेजर की फीलिंग को अराउज करता है, क्योंकि कोई भी ऐसी फीलिंग नहीं होती है जो रीडर और राइटर के बीच से अलग हो। मतलब रीडर भी वही फील करता है जो फील राइटर करता है जब वो अपने वर्क को लिखता है। और जो टेक्स्ट होता है वो हर एक सोशल बैरियर्स और लैंग्वेज से आगे जाके फीलिंग और प्लेजर को प्रोड्यूस करता है। Now if you read anything you have to remember that you are reading a work और ए टेक्स्ट। अगर आपको कुछ रीड करने के लिए मिले तो ये नोटिस ज़रूर करना कि आप उसको कंज्यूम कर रहे हैं या एक टेक्स्ट से एसोसिएट और इंटरेक्ट हो रहे हैं। मतलब क्या तुम उन वर्ड्स को इस तरह ट्रीट कर रहे हो जैसे कि वो एक बस एक स्टोन पर खुदे हुए हों और उनका सिर्फ एक ही मीनिंग होता हो, या फिर उनको इस तरह ट्रीट कर रहे हो कि उनके कई सारे मीनिंग हो सकते हैं और बहुत सी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं न्यू मीनिंग्स निकल आने की। रोलां बार्थ का नेक्स्ट कॉन्सेप्ट या थ्योरी आती है रीडरली एंड राइटरली, जो उसने अपने वर्क एस जेड में दी थी। तो एक एक करके दोनों के बारे में बात कर लेते हैं। पहला लेते हैं द रीडरली टेक्स्ट। इसमें उसने कहा कि बहुत से टेक्स्ट जो होते हैं वो रीडरली टेक्स्ट होते हैं। ऐसे टेक्स्ट क्लासिकल टेक्स्ट से एसोसिएटेड होते हैं जो फैमिलियर, लीनियर और ट्रेडिशनल मैनर में प्रेजेंट होते हैं हमारे सामने, जिनकी मीनिंग फिक्स होती है या प्री डिटरमाइन होती है, ताकि हर एक रीडर को एक जैसी ही इंफॉर्मेशन मिल पाए। मतलब जिसमें रीडर बस एक टेक्स्ट को पढ़ता है और इन्जॉय करता है, कुछ ज़्यादा नहीं सोचता और उसकी मीनिंग उसके लिए आसान और क्लियर होती है। ये रीडरली टेक्स्ट होता है। अब बात करते हैं द राइटरली टेक्स्ट की। रीडर के अलग-अलग मीनिंग निकालने में multiple culture, different ideology, different individual experience बड़ा रोल प्ले करते हैं एक न्यू मीनिंग को अनकवर करने में। ये टेक्स्ट रीडर को राइटर में टर्न कर देता है। मतलब जिन टेक्स्ट में रीडर एक्टिव रोल प्ले करता है और उसको टेक्स्ट को अपनी नॉलेज के बेस पर समझना होता है, अपनी खुद की मीनिंग निकालनी पड़ती है, उसको राइटरली टेक्स्ट कहते हैं। सो फ्रेंड्स, ये इनके कुछ कॉन्सेप्ट थे, कुछ थ्योरीज थी। I hope आपको समझ आई होगी। अब बात करते हैं इनके मेजर वर्क्स के बारे में। तो सबसे पहला आता है राइटिंग डिग्री ज़ीरो, जो 1953 में पब्लिश हुआ था। इस-, इसके बाद में आता है माइथोलॉजीज, जो 1957 में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट आता है the death of the author, जो 1957 में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट आता है एस जेड, 1970 में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट आता है the pleasure of the text, 1973 में पब्लिश हुआ था।
नेक्स्ट आता है इमेज म्यूजिक टेक्स्ट जो 1977 में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट आता है ए लवर्स डिस्कोर्स फ्रेगमेंट्स 1977 में ही पब्लिश हुआ था। और नेक्स्ट आता है राइटर सोलर्स जो 1979 में पब्लिश हुआ था। ये इनके कुछ मेजर वर्क्स हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है। इनकी क्रोनोलॉजी या एज ए इंडिविजुअल ये वर्क्स पूछ लिए जाते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही था। Take care of yourself. Thanks for watching me. Have a nice day.